अमेरिका के कैलिफोर्णिया में करनाल के गाउ उपलाना स्थीत डेरा साया निवासी इवक मनिंदर की गोली मार कर हत्या कर दी गई मनिंदर वहां पर एक स्टोर पर काम करता था जहां नकाप पोश ने गोली मार दे सुचना मिलने पर परिवार के साथ गाउं में भी मातम छा गया बता दे कि मनिंदर इकलोता बेटा था उसके पिता ने देड़ एकर जमीन बेच कर 23 लाख रुपए अजेंट को दे कर उसे 8 महीने पहले ही अमेरिका भेजा था जहां पुलिस ने सही कागजात नहीं होने पर उसे गिरफतार कर लिया था और करीब 13 लाख रुपए खर्च कर नवंबर में जमानत हुई थी दो महीने पहले ही स्टोर पर क्लर्क की नोकरी में लगा था घर में भुजर्ग माबाप के साथ पतिनी वो दो बच्चों का रो रोकर बुरा हाल है विडंबना यह है कि कर्ज में डूबे माबाप बेटे के शव को भारत लाने में असमर्थ है इस कारण उन्होंने अमेरिका में ही उसका अंतिन संसकार कराने का नियने लिया है मिर्तिक मनिंदर के ममेरे भाई कवल जीत सिंग जलमाना ने बताया कि मनिंदर 2019 मई के अंत में अमेरिका गया था वहां अमेरिका पुलिस ने उसे पकड़ लिया था इसके बाद उसे जेल भी जाना पड़ा नवंबर में ही उसकी जमानत हुई थी और इसके बाद वैं एक डिपार्टमेंट स्टोर पर कलर लग गया था स्टोर पर 22 परवरी अलसुभै एक नकाब पोश ने मनिंदर को गोली मारती जिससे उसकी मोके पर ही मोत हो गई अमेरिका पुलिस ने शव को कबजे में लेकर कारेवाही शुरू की है लेकिन परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है कवलजीत ने बताया कि शव को लाने की प्रक्रिया में काफी ज्यादा खर्चा आएगा और करीब 15 दिन का समय लगेगा इसलिए अब रिष्टेदार उसका वही संसकार कर देंगी मरिंदर की पतनी अमंदीब को और अपने पती को सुभै साड़े पाच मुझे फोन करती थी रविवार को जब फोन किया तो मरिंदर ने फोन नहीं उठाया इसके बाद रिष्टेदारों ने बताया कि वहाँ पर मनिंदर की एक लुटेरे ने गोली मारकर हत्या कर दी है मरितक के जीजा कुलदीब सिंग ने बताया कि उसके साले का अमेरिका जाने का शोक था घर की हालाथ ठीक नहीं थी मनिंदर ने अमेरिका जाने के लिए डेड़ एकर जमीन वेच दी थी इसके बाद एजेंट को 23 लाख उर्पे दिये थे वहीं बाद में जमानत के 13 लाख उर्पे दिये तब जाकर नवंबर में जेल से बाहर आया था मृतके जीजा कुल्तीप सिंग ने बताया कि मनिंदर अपने माता पिता का अकेला पूतर था मनिंदर के अमेरिका जाने के बाद परिवार में बुजर्ग पिता जोगिंदर सिंग माता सर्वजीत कोर, पत्नी अमंदीप कोर, बेटा शान और बेटी शीरत है इन दोनों बच्चों के सिर से उसके पिता का साया उठ गया है देखे एक रिपोर्ट बात हों कि उससे अच्छा बोल रहा था लेकिन उसके बाद क्या पता क्या हूँ भाहहं पे क्या हुआ है, इन अफ्छी वाहं पे मन्तरालया से आप कर फोन आहि langो, अप यह उसकार जारे है पर किसारा जाई देखो, यहां पर बोड़े मुंगाने के लिए तो ये खर्चा फोड नहीं कर सकते परवार वाले पहले बहुत इनकी आर्थिक आर्थिक आर्थ बहुत ही खराब है अगर कोई सरकार सहता देती है तो हम लाने की कोशिश है कोई डिपार्टमेंट स्टोर के मालिक थे जहां अपने रोड रिष्टेदार वहाँ है जी डिपार्टमेंट स्टोर वाले से तो नहीं होई लेकिन उसका कोई रिलेटिव है उससे बात होई थी वो कह रहा था भी कर रहा हूं मैं वहाँ पर कारवाई कितने बच्चे हैं उसके दो बच्चे जी गुड़िया साथ साल की है लड़का पांच साल की है कब गया था ये ये जून में गया था जी लगब छे साथ मीने पहले गया था कि अधी हो ये आक अधी कि पता लगया था जी था आपना मुंदा जी आने कीती है फोन सब्सक्राइब कर दो चार्ट किली साना ओवेजवाज के रहने चल में तक जारा कारांगा तुझी टेकर करते रहो बदार जी पर माध मासा डला पाना कार देना जी उजड़ गया तमुझी किस तरह किभी रहा है उते जिए दिकांते सी चीज वेजदा जी प्या लुटता ना थे ने गौट क्या ना कोजन को जी तो ने गौली ठोकी है जी गोन दो बोलियां वज़ी आने डूब दो एक सेड़ेज कर कांडेज वज़ी आनु जी इक पता लगा है सवेरे पंज वजे आरोच करते देदा ना पापा तब्सक्त जी आज़ें आज़े चाय जिक्ताई प्ष़ुक्वस्ट में खरागा फ्लाष प्लाष दिए कर साथी बार प्लाष नहीं ? साथी कर्णॉच यह संदूख О्प्लाष नाविंक नप्लाष लाई हैं जेबीडी बांक्वेट सलाय हैं इंक्रेड़ अरिबल मैर्ज पलस राजग घराना and the finest banquet hall, Jyoti Garden. World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning. A perfect venue for wedding, launching and parties. Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.